हलो दोस्तों आप सब कर स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ डिप्स हिंदी में आज मैं आप सब के लिए बहुत ही महत्वपुन टॉपिक लेके आई हूँ सालों पुराने घुटनों के दर्द, सूजन, गठिया और हडियों के दर्द का रामबार इलाज है ये नुस्का आईए जानते हैं इसके बारे में दोस्तों कॉमकर्ट ट्रांथ में बहुती आसानी से देखा जाता है हिमाले किक्तराई में इसकी पैदावार बहुती अधिक होती है इसके पत्ते लंबे, चौडे होते हैं इसका परियोग पत्तल बनाने के लिए किया जाता है इसकी दो जातिया होती है एक काली तथा दूसरी सफेद इसके छाल लचीली और मजबूत होती है इसकी रसी बनाई जाती है इसकी छाल को ही कायफल तहते है इसका परियोग पित, जवर, कफ, योनी दोश, विश, क्रमी, मिर्गी तथा नपुनसक्ता के नाश के लिए किया जाता है ये नपुनसक्ता को खत्म करता है तो दोस्तों इतने सारे नुसकों के हमने बात करी है हमने आपको बताया कि ये कहाcka हा मिलता है इसका नाम है कायफल घुत्नों के दर्त के लिए बहुती रामबन इलाज है इसके उप्चार के लिए बाजार से 200 ग्राम कायफल लाकर उसके टुकडे या चूरा करके उसे एक लिटर सरसों के तेल में अच्छी तरह पका ले और फिर उसे चान कर उस तेल से घुटनों की मालिश करने के बाद सिकाई करें यह kaya fal या फिर kaya fal की च्छाल बाजार से लाकर उसे नीमू के रस में घिस कर उसका लेब गुटनों पर लगा कर सिकाई करें आप का गुटने का दर्द जल्द ही ठीक होने लगेगा अगर किसी के दांतों में दर्द है तो काईफल की छाल का काड़ा बना कर पुल्ला करने से दांत मजबूत होते हैं और दांतों के सभी रोग दूर हो जाते हैं अगर आपको लू लग गई है तो लू लगने पर इसकी छाल का जूस निकाल कर फिलाने से लाब होता है जलने पर भी यह बहुत फाइदेमन होता है, किसी भी प्रकार के जलने पर इसकी छाल का रस लगाना जलन को कम करता है, साथ ही घाव भी जल्दी भरता है जिन लोगों को मिर्गी के दौरे आते हैं उनके लिए मिर्गी का दौरा पढ़ने पर इसका फल घिस कर पिलाने से लाब मिलता है आपको किसी तरह की स्वास रोग की समस्या है तो इसके छालकर रस राई के साथ पीस कर पिलाने से हित कर होता है 15 दिनों तक लगातार करने से घुटनों के दर्द और सूजन में लाब भी मिलता है तो जाना दोस्तों आपने कि काईफल कितना फायदे मंद है बस आपको काईफल को इस्तमाल करना है और अपने सारे समस्याओं को दूर करना है उमीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूण रहे हैं तो आप हमें comment box पर comment कर सकते हैं दोस्तो हमारे चैनल health tips हिंदी को subscribe करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी problem हमारी solution के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरे लूप चारों के साथ जिसे आप अपनी परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए fit रहे, healthy रहे, खुश रहे, thank you